हलो स्टुनेंट आज मैं आपके सामने बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूं मल्टिप्लिकेशन मल्टिप्लिकेशन हर जगह काम आता है स्कूल में कॉलिज में यह फिर कॉम्टिटिव एक्जाम में कहीं पर भी बहुत ज़्यादा टाइम कंजूम करता है अननमर लिया है यह घंट्र शेकिना कम है क्या करते है या तो उस नमर को मैंस कर दीजी यह फिर समयं से ilan 93 में से 3 को मानस कर दीजी दौनों कुछ भी करेंगे तो दौनों में से मानस करने पर एक ही नमर आएगा तो हमारा नमर क्या जाएगा 90 और बस इन दौनों को क्या कर दीजी तो इस तरीके से आप सिर्फ दो इस टैप में और दो साइकिन में इसको साल कर सकते हैं एक नमर और लेके बताती हुए आपको पैला नमर लेजिए 93 और 94 अब 93 हंड़ से कितना कम है 7 और 94 हंड़ से कितना कम है 6 तो दोनों को अब क्या करेंगे माइनस करेंगे या तो इस नमर में से इसको माइनस करेंगे या फिर इस में से इसको माइनस करेंगे कितना नमर आएगा कितना नमर आएगा शे साथ आड़नों दस ग्यारा बारा तेरा सैवन एटी सैवन और इन्हों को मल्टिप्लाइ कर दें कितना आएगा 42 तो बस देखी कुछी सैकेंट में और आप दो स्टैप में इसको स्वाल कर सकते हैं ठीकि ए तो पहली ट्रिक थी हंडेट से कम नमर के लि 55 ठीकेह अब इसमें क rendome से कितना बड़ा है अप 12 years से कितना तू और 10500 कितना बड़ा है प्लस 5 अब यहां पी क्या उंब मारते प्लस करते इब माइनस था यहां पर माइनस है तो मायनस कर रहे थे और अब यहां में प्लस तो प्लस करेंगे तो या तो इसमें 100 को प्लस कर दीजि या फिर 105 में 2 को प्लस कर दीजिए और दोनों के से इसमें क्या आएगा 107 और अब क्या करते हैं अब इन दोनों को multiply कर दीजिए कितना आएगा 10 तो वस्य हमारा आंसर है तो इस तरीके से हम सर्फ 2 स्टैप में इसको सॉल्फ कर सकते हैं अब एक और नम्म लेते हैं 108 इंटू 105 अब यहां अब 100 से कितना ज्यादा है प्लस एट और 100 से कितना ज्यादा प्लस फाई अब या तो इसमें इसको प्लस कर देजिए या फिर 205 में एट को प्लस कर देजिए तो क्या आएगा हमारा वन जी 113 113 और इन दोनों को मेंटिपला करेंगे तो 40 तो हमारा आंसर क्या आगया 11340 अब एक और कोच्ण लेते हैं 101 इंटू 10 PhD अधिए प्लस बने और Ihr 10दो और यहां पर क्या आए एक प्लस बनने और फ्लस में खेरी इन को क्या करेंगे या तो को टू डिजट ताई चाहिए तो क्या रहना पड़ेगा जी रो लगानी पड़ेगी तो इस तरीके से हम किसी भी नम्मर को दो सेक्ट में मिल्टिप्लाय कर सकते हैं बिना किसी क्यालकुलेशन के चली तो अब हम आते हैं तीसी ट्रिक पर इसी टिक एक नम्मर हंडेट से जादा होगा और एक नम्मर हंडेट से कम होगा तो हम लेते हैं एक नम्मर नाइंटी सिक्स लेते हैं और एक नम्मर वंजीरो 96 और 107 अब किया देखती हैं अब जो नम्मन्मऊ से 1990 बला अंदध से च्होटा से कितना है हो इसके नमर इ नमर इसमें से को माइनस करनेगा गाइगा इसमें सिस्को बढ़ा नहीं। इन दोनों को multiply करके इसमें इसको minus करना पड़ेगा तो क्या आजाएगा हमारा 27102 तो हमारा answer आजाएगा तो इस तरीके से हम 100 से बड़ा और 100 से छोटे नमर को multiply कर सकते हैं चलिए एक example और लेते हैं एक number ले लिए हमने 97 और दूसरा number ले लिए 104 104 104 अब से महीं देखेंगे कि 97 हंडेट से कितना चोटा है माइनस 3 और 104 हंडेट से कितना बड़ा है प्लस 4 तो से अब क्या करते हैं या तो इस नमर को इसमें प्लस कर देते हैं या फिर इस नमर में से इसको minus कर देंगे तो कुछ भी करेंगे एक यांसर आएगा इसमें से इसको minus करेंगे तो कितना आउसर आएगा 101 और 20 बड़ाएंगे और इसमें इसको minus करेंगे कितना आएगा 12 तो बस इसमें minus करेंगे तो कितना आएगा 8,8 और 001 तो इस तरीके से हमारा answer आ जाता है ठीक है तो आप ऐसे किसी भी नमर को ले सकते हैं बिल्कुल two seconds में तो चलिए मैं एक example और देकर बताती हूं मैंने एक नमल लिया है 94 और 105 वज आपको क्या देखना है 94 हंडेट से छोटा है तो माइनस कर दीजिए माइनस कितना है हंडेट से six और यह कितना है प्लस five है तो five कर दीजिए अब इसमें cross में क्या करते हैं प्लस है तो प्लस करेंगे माइनस से तो माइनस करेंगे अब यहां पर प्लस साइन है तो इसमें इसको प्लस करेंगे या फिर इसको माइनस करेंगे कितना हैगा हमारा 99 दो जिरो वड़ाएंगे और इन दोरों का multiply करक इस में से इसको माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या जाएगा 0789 तो 9809870 हमारा आंसर आगा तो हम इस तरह के से 2 सेकंड में किसी भी नंबर का मल्टिप्लाइब कर सकते हैं जो हंडेट के आसपास रहते हैं अगर आप इसको थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इस अब लिखनी की जरूत नहीं पड़ेगी और आप और इनको कल्कुलेट करके लिख सकते हैं और इसको सिर्फ दो साइकंड लगेंगे आपको सॉल्व करने में और आप कहीं पर अच्छे माक्स गेन कर सकते हैं बहुत कम टाइम में थैंक यू